आप यहाँ पर सीख रहे हैं इंग्लिश पढ़ना, अंग्रेज़ी पढ़ना। अंग्रेज़ी को पढ़ने के जितने भी सारे नियम हैं वो सारे के सारे नियम आप यहाँ पर सीख रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि इंग्लिश की किताब पढ़ना, इंग्लिश की बुक पढ़ना आपको आए, तो बहुत ज़रूरी है कि आप इन सारे के सारे नियमों को जानें। तो पिछले जो वीडियोस थे, प्रीवियस जो वीडियोस थे, उनमें काफ़ी सारे जो रूल्स थे वो तो मैंने आपको बता दिए थे, आपको क्लियर भी हो गए होंगे। तो आज हम चलते हैं बाकी के जो नियम हैं उनको सीखने। तो आज क्या है? ई ए के उच्चारण के नियम। क्या? ई ए के उच्चारण के नियम, मतलब कि ई ए को हम किस प्रकार से पढ़ेंगे अगर कोई भी स्पेलिंग में ई ए आ जाए तो। अगर पहले वाले इंग्लिश को पढ़ने के जो रूल्स है वो आपने नहीं सीखे हैं या फिर वो वीडियोस आपने नहीं देखे हैं, तो इस वीडियो के लास्ट में आपको वो वाले वीडियोस भी मिल जाएंगे। आप ज़रूर से ज़रूर देखें और उनको सीखें। तो चलिए जान लेते हैं ई ए को हम किस प्रकार से पढ़ेंगे। तो ई ए को हम बड़ी ई और ए, यानी इन दो रूपों में हम पढ़ते हैं। कहीं पर हम बड़ी ई के रूप में पढ़ते हैं और कहीं पर हम ए के रूप में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ई ए को हम बड़ी ई के रूप में कब और कैसे पढ़ते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये स्पेलिंग्स के उदाहरण एग्जाम्पल दे रखे हैं, तो चलिए सीख लेते हैं इनको। जैसे कि यहाँ पर सारे स्पेलिंग्स में इनमें बीच में ई ए है। क्या है? ई ए। तो ये जो ई ए है, यहाँ पर ई ए को हम बड़ी ई के रूप में पढ़ रहे हैं। किस रूप में? बड़ी ई के रूप में। जैसे कि ये है बीच। क्या है? बीच। तो यहाँ पर ब बड़ी ई और फिर च है ना, इस तरीके से ब के ऊपर बड़ी ई लगी है, बी और फिर च, बीच। और तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो अंग्रेज़ी के स्पेलिंग है उनको भी लिखना आप सीख सकते हैं। बहुत ही अच्छा तरीका है। इस तरह से आपको इंग्लिश की स्पेलिंग्स को लिखना भी आसानी से आ जाएगा। जैसे कि ब के लिए हमने बी लिखा, बड़ी ई के लिए अभी हमने सीखा कि बड़ी ई के लिए हम ई ए लिखते हैं। क्या लिखते हैं? ई ए लिखते हैं, ई ए पढ़ते हैं। फिर है च, च के लिए सी एच। तो ये है बीच। तो यहाँ पर ई ए है और इस ई ए को हम प्रोनाउंस कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं क्या?
बड़ी ई के रूप में पढ़ते हैं।
तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अभी इस प्रकार से ये सारे स्पेलिंग्स हैं, तो इनको आप पढ़ने की प्रैक्टिस करें। एक बार मैं इनको रीड कर देती हूँ। Reach, beak, bleak, speak. अगर आपने ये नियम समझा, जैसे अभी आपने सीख लिया, समझ लिया है, तो अब आपको समझ में आ जाएगा। कहीं पर भी इस प्रकार से स्पेलिंग आएगी ई ए के साथ, तो आप उस ई ए को बड़ी ई के रूप में पढ़ सकते हैं। अगर आपको नियम मालूम है तो आसानी से आप समझ जाएंगे कि ई ए है, इसका मतलब कि हम इसको बड़ी ई के रूप में पढ़ेंगे। तो ज़रूर से ज़रूर इस प्रकार से इन नियमों को सीखें और ये जो स्पेलिंग्स हैं इनकी ज़रूर से ज़रूर प्रैक्टिस करें, अभ्यास करें। चलिए, speak, beam, steam, beast, eat, beat, heat, neat, meet, heap, cheap. अगर ई ए को नहीं पता चलता, अगर आपको कि ई ए को हम बड़ी के रूप में पढ़ेंगे, जैसे ये स्पेलिंग दे रखी है, तो इसको हम पढ़ देंगे चिप। क्या पढ़ देंगे? चिप। नहीं, ये गलत होगा। तो चीप, लिप नहीं, leap, lean, clean, cream, dream, ease, lease, lease, tease, leaf, sheaf, deal, heel, seal, meal, zeal, reveal. इस तरह से आप इन स्पेलिंग्स की भी प्रैक्टिस करें। यहाँ पर हम ई ए को कैसे पढ़ रहे हैं? बड़ी ई के रूप में। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे हम देखेंगे ई ए को ए के रूप में पढ़ना सीखेंगे। ई ए को ए के रूप में, जैसे कि ये स्पेलिंग है यहाँ पर ई ए है तो ब्रेड, इसको हम पढ़ेंगे ब्रीड नहीं पढ़ेंगे, ब्रेड पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? ब्रेड। अगर आपको नियम मालूम होगा तो आप एकदम करेक्ट प्रोनाउंस कर देंगे स्पेलिंग को, ब्रेड पढ़ देंगे। अगर नहीं मालूम होगा तो आप पढ़ेंगे ब्रीड। क्या पढ़ेंगे? ब्रीड। तो ब्रेड, क्या पढ़ेंगे इसको? ब्रेड। तो इस प्रकार से आप स्पेलिंग्स, जो इंग्लिश के स्पेलिंग्स हैं उनको लिखने की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इस तरह से इनको अलग-अलग करके लिख सकते हैं। जैसे कि ब्र, फिर क्या है ए और ड, ब्र के ऊपर ए की मात्रा है ना, तो ए की मात्रा मतलब ई ए, ठीक है, ई ए, ब्रेड, ब्र यानी बी आर और ड यानी डी। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको जो पिछले वीडियोस हैं उनमें भी सिखाई है। अगर आपने नहीं सीखी हो, नहीं जानी हो तो उन वीडियोस को ज़रूर से ज़रूर देखें। आगे ये जो स्पेलिंग्स दे रखी है इनमें सब में ई ए है और इस ई ए को हम ए के रूप में पढ़ रहे हैं। तो एक बार हम इन स्पेलिंग्स को, इन एग्जाम्पल्स को पढ़ लेते हैं और आप भी इसके बाद इनको नोट डाउन करके इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। जैसे कि ये है क्या, ड्रीड, नहीं, करेक्ट नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर ई ए को हम ए पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? A. Dread, dead, head, फेदर, नहीं तो आप पढ़ देंगे फीदर, वीदर नहीं, फेदर, वेदर, हीवन नहीं, हेवन, क्या? Heaven, pleasant, spread, wealth, health, ready, steady, steady पढ़ देंगे, नहीं तो क्या पढ़ेंगे, नियम नहीं मालूम होगा तो steady, steady, weapon, jealous, weapon, jealous. तो इस प्रकार से नियम के साथ साथ बहुत ज़रूरी है कि आप अधिक से अधिक पढ़ने की प्रैक्टिस भी करें। अब आगे जान लेते हैं क्या कि यहाँ पर कुछ शब्द दिए हैं, यानी दो स्पेलिंग्स दी है। यहाँ पर ई ए को हम ए पढ़ रहे हैं, यानी ए का लंबा उच्चारण कर रहे हैं। तो इन दो स्पेलिंग्स को भी जान ले। क्या है, पहली है ब्रेक, क्या है ब्रेक, यहाँ पर ई ए है, ना तो हम इसको ब्रीक पढ़ रहे हैं, ठीक है, ना तो ये पढ़ रहे हैं क्या, ना तो ब्रेक पढ़ रहे हैं, ये तो ए है, और यहाँ पर क्या है कि ए का लंबा उच्चारण है, ठीक है, खींच के थोड़ा बोलना है, जैसे कि ब्रेक, स्टेक, स्टेक, ठीक है, इस तरीके से इन दोनों स्पेलिंग्स में हम क्या ई ए को ए के रूप में पढ़ते हैं। ए भी कैसा लंबा उच्चारण, ए को खींच के पढ़ेंगे। तो यहाँ तक क्लियर है आपको, तो आप इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। नेक्स्ट क्या है कि इसके अलावा कुछ शब्दों में ई ए का उच्चारण ई अ, ए अ और अ भी होता है। क्या क्या, ई अ, ए अ और अ, ठीक है। ई ए का उच्चारण यानी ई ए को जब हम बोलते हैं, जब ई अ, ए अ या अ, ठीक है, ये सब बोलते हैं ना, कब, जब, तब कई बार क्या होता है कि ई ए के बाद आर अक्षर होता है। कहने का मतलब है अगर हम ई ए को पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, ई अ, ए अ या फिर अ, ये तीनों तरह से हम पढ़ते हैं, लेकिन इसके बाद ई ए के बाद क्या आता है, आर अक्षर होता है। ध्यान रखें, ई ए के बाद आर अक्षर होता है, तब हम ई अ पढ़ते हैं कहीं पर, कहीं पर ए अ और कहीं पर अ, ठीक है। अब सबसे पहले हम ई अ, ई अ यानी ई ए को ई अ कब पढ़ते हैं, इसके एग्जाम्पल देखेंगे, इनकी स्पेलिंग्स की प्रैक्टिस करेंगे। जैसे कि ये है अपीयर, क्या है अपीयर, अ पी अ ई अ, तो यहाँ पर अपीयर में ई ए के बाद आर है और ई ए को हम ई अ पढ़ रहे हैं। अपीयर का मतलब भी होता है दिखाई देना, मतलब मीनिंग तो जितनी भी स्पेलिंग्स की हम प्रैक्टिस कर रहे हैं उनका मीनिंग तो होता ही होता है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ हम पढ़ना लिखना ही सीख रहे हैं। मेन इंग्लिश को पढ़ना और उसके बाद उसकी लिखने की प्रैक्टिस करना, ठीक है। अब जैसे कि ये है क्लियर, क्या है क्लियर, ई अ, यहाँ पर क्लियर ई अ पढ़ रहे हैं ई ए को, और लास्ट में ये आर है। क्या है? आर, तो क्लियर। नेक्स्ट क्या है? ईयर, यहाँ पर भी ई ए के बाद आर है। फियर, यहाँ पे भी सेम ऐसा ही है, ई ए के बाद आर है। स्मीयर, आइडिया, आइडियल, बियर्ड, ठीक है, आर है यहाँ पर, ई अ पढ़ रहे हैं, आइडिया, अब यहाँ पर ई अ पढ़ रहे हैं लेकिन आर नहीं है। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है अधिक से अधिक पढ़ने की प्रैक्टिस भी करना। नियम के साथ साथ आप प्रैक्टिस भी ज़रूर करें। प्रैक्टिस के सेशन भी साथ ही साथ मैं आपको बता रही हूँ और सिखा रही हूँ, आप सीख रहे हैं। काफ़ी सारे ऐसे वीडियोस भी हैं जहाँ पर आप इंग्लिश पढ़ने की प्रैक्टिस ही कर रहे हैं सिर्फ, ठीक है। अब यहाँ पर ई ए, नेक्स्ट क्या है? ई ए को हम ए अ पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? ए अ। जैसे कि ये है बेयर, वेयर, टेयर, ये तीनों स्पेलिंग देखेंगे आप। ई ए है यहाँ पर और लास्ट में आर है, तीनों में ऐसा है। और यहाँ पर ई ए को हम ए अ पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं ना, जैसे बेयर, ए ब के ऊपर ए और यहाँ पर अ, ए अ पढ़ रहे हैं। यहाँ पर भी वेयर, व के ऊपर ए और अ, वेयर, ठीक है। फिर है टेयर, क्या है? टेयर, यानी ई जो है, ई जो है ना यहाँ पर ए की मात्रा के रूप में ऊपर चली जाती है। बेयर, वेयर, टेयर, ये है इसका करेक्ट pronunciation, सही उच्चारण ई ए का। तो इन स्पेलिंग्स की आप प्रैक्टिस ज़रूर करें। अब आगे क्या है, ई ए को हम अ के रूप में भी पढ़ते हैं, ठीक है। अब स्पेलिंग्स देख लेते हैं, एग्जाम्पल्स जो दे रखे हैं मैंने स्पेलिंग्स के रूप में, जैसे कि ई ए है, ठीक है, और अ पढ़ रहे हैं इसको हम, डर्थ, ई ए को अ, डर्थ, ठीक है, ड अर्थ। फिर है अर्ली अ, अर्न अ, लर्न, सर्च, यर्न। तो ये जितनी भी स्पेलिंग्स है यहाँ पर ई ए है और लास्ट में आर है, लेकिन यहाँ पर हम ई ए को अ पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, इन स्पेलिंग्स की प्रैक्टिस ज़रूर करें आप। नेक्स्ट क्या है, हार्ट में ई ए को आ पढ़ा जाता है, जैसे कि हार्ट है ना, अब यहाँ पर ई ए है और यहाँ पर हम ई ए को आ पढ़ रहे हैं। ये आप ध्यान रखें, याद रखें इस चीज़ को आप, इस स्पेलिंग को। आगे क्या है, डबल ई को पढ़ने के नियम, ठीक है। आपको ई ए के नियम समझ में आ गए होंगे, अब आप इनकी प्रैक्टिस करें। अब आगे हम डबल ई को पढ़ने के नियम भी साथ ही साथ जान लेते हैं। डबल ई का उच्चारण बड़ी ई होता है, यानी बड़ी ई के रूप में होता है, डबल ई, ई इस तरीके से। कैसे, जैसे कि एग्जाम्पल्स है B फ़ी, नी, ग्ली, बहुत ही आसान है, आपको समझ में इजीली आ गया। Feed, heed, creed, breed, breeze, freeze, feel, preen, green, beep, jeep, beef, cheek, week, fleet. तो मैंने फटाफट इनको रीड कर दिया है, आप भी इनकी पढ़ने की कोशिश करें। यहाँ पर डबल ई है और डबल ई को हम पढ़ रहे हैं बड़ी ई के रूप में, तो ये आपको क्लियर है, बहुत इजी है। नेक्स्ट क्या है कि डबल ई के बाद आर हो तो डबल ई का उच्चारण अक्सर ई अ होता है। क्या होता है? ई अ। जैसे कि एग्जाम्पल क्या है, बियर। यहाँ पर ये ए दे रखा है, ये ए नहीं है, ई है। गलती से यहाँ पर ए टाइप हो गया, लेकिन यहाँ क्या है, डबल ई है, तो डबल ई होगा तो यहाँ पर डबल ई को हम ई अ पढ़ेंगे। बियर, क्या पढ़ेंगे? ई अ, बियर। तो ए नहीं है, ई है, यानी बीच में डबल ई हो गया। फिर इसी तरीके से ये क्या है, डियर है, cheer, steer, engineer, pioneer, volunteer. ठीक है, अब क्यों कि डबल ई के बाद में अगर आर होगा तब हम डबल ई को ईय पढ़ते हैं, ईय पढ़ेंगे। याद रखिएगा ये आप, और आपको समझ में आ भी गया होगा कि डबल ई के बाद क्या होगा, आर होगा, तो हम डबल ई को ईय पढ़ेंगे। ठीक है, इन स्पेलिंग्स की आप प्रैक्टिस करें, pioneer, engineer, volunteer, steer, cheer, deer, और यहाँ पर भी बियर है, बियर है। ठीक है, यहाँ पर डबल ई है। यहाँ पर डबल ई तक हमने जो नियम है वो सारे के सारे समझ लिए हैं। तो आप सोचेंगे कि इतने सारे नियम हम याद कैसे करें। याद करने के लिए कुछ नहीं है, आपको अधिक से अधिक प्रैक्टिस करनी है। आपको एक बार जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया, उसके बाद आप क्या है प्रैक्टिस करेंगे तो आप इजीली, जितना आप पढ़ेंगे तो उतना आपको इजीली ये जो सारे के सारे नियम हैं याद हो जाएंगे। याद करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे। तो चलिए आज का ये नियम कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रूल के साथ।